नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Kavita Dixit और pmc Hindi के स्वाध्याय सत्र में मैं आप सभी का बहुत स्वागत करती हूं। आज जो हम किताब पढ़ने वाले हैं उसके बारे में ओशो ने कहा था कि अगर दुनिया के सारे धार्मिक ग्रंथ किसी दिन लुप्त हो जाएं तो ये किताब ऐसी है जो मनुष्यता को मार्ग दिखा सकती है। इस किताब का नाम है किताब मिर्दाद या बुक ऑफ मिर्दाद। इसके लेखक हैं माइकल नेमी। माइकल नेमी जो है वो एक कवि हैं, वो एक फ़िलासफ़र हैं और स्पिरिचुअल राइटर हैं। इन्होंने खलील जिब्रान के समकक्ष थे, उनके साथ मिलके न्यूयॉर्क पेन लीग करके संस्था भी बनाई थी और इनकी बहुत ही प्यारी किताब है ये। तो ये किताब जो है वो एक वर्क ऑफ फिक्शन है, कहानी के रूप में लिखी गई है और इसमें ढेर सारे सबक हैं, जो शिक्षाएं हैं जो उन्होंने दी हैं। तो चलिए हम किताब को शुरू करते हैं। किताब जो है वो शुरू होती है बाउंड अबाउट करके, यानी कि एक साधु जो कि बंधा हुआ है मठ से, उसके बारे में, उससे शुरू होती है ये किताब। तो ये बताते हैं कि एक मिल्की माउंटेन नाम की जगह है, लेखक कहते हैं, जहाँ पे एक चोटी है जिसकी उस उन उन पहाड़ों की जिसका नाम है ऑल्टर पीक। तो वहाँ पे एक पुराना मठ है जिसके बारे में काफ़ी कहानी प्रचलित है। उन कहानियों में जो बात कही गई है वो ये कि जो नोआ था, जैसे हमारे यहाँ मनु है, जब प्रलय आया था, प्रलय से शुरुआत होती है इसकी, तो प्रलय आया था तब जैसे हमारे मनु नाव में लेके अपने सभी परिवार को, पशु पक्षियों को लेके गए थे, वैसे ही नोआ ने पाँच महीने तक नाव में रहा वो अपने परिवार के साथ, और फिर इसी पहाड़ पर आकर उसने अपना घर बनाया, क्योंकि ये बड़ा खूबसूरत पहाड़ था, यहाँ उपजाऊ ज़मीन थी। यहाँ पे आने के बाद जब नोआ की मृत्यु करीब आ गई तो उसने अपने बेटे से कहा कि यहाँ पे एक मठ बनाओ तुम इस अल्टार पीक ऑल्टर पीक पे, जहाँ पर कि जो कि नाव के शेप का होगा, क्योंकि हम नाव में पाँच महीने तक रहे और उसमें उस मठ में नौ साधु ही रहेंगे, उससे ज़्यादा नहीं रहेंगे। तो उसके बेटे ने पूछा नौ ही क्यों? तो उसने कहा क्योंकि नौका में हम लोग नौ लोग थे तो उसके बेटे ने गिना, लेकिन वो उसने पाया कि आठ ही लोग थे। तो उसने अपने पिता से कहा कि नहीं, नौका में तो मनुष्य तो केवल आठ ही थे, बाकी सब जानवर इत्यादि थे। तो उसके पिता ने कहा जो नौवां व्यक्ति था वो हमारी नौका का अदृश्य कप्तान था, जो कि हमारी नौका को सेफली लेके आगे चला रहा था। 150 दिन 5 महीने तक हम प्रलय में रहे, पृथ्वी डूबी रही और हम उसमें सेफली रहे। तो फ्रेंड्स, हमारे सबके साथ भी एक अदृश्य कप्तान हमेशा है जो हमारी नौका को चलाने के लिए तैयार है, अगर हम उसको मौका दें तो। सैम ने वो बनाया मठ और उस मठ में नौ साधु रहते थे और उसमें एक अखंड ज्योति भी जलती थी। और जब एक साधु की मृत्यु होती थी तो द्वार पर एक नया साधु तुरंत ही आ जाया करता था, जिसको वो लोग अंदर स्वीकार कर लेते थे। तो ऐसा करते करते हज़ारों साल निकल गए। और एक बार जब एक साधक की मृत्यु हुई, जिनको हम मठ के साथी बोलते हैं, तो द्वार पर जो व्यक्ति आया अजनबी, उसके तन पे एक भी कपड़ा नहीं था, वो भूख से बेहाल था, उसको जगह जगह चोटें लगी थी और उसके हाल बहुत बुरे थे। तो उस समय जो मठाधीश था वो बहुत ही कठोर हृदय का व्यक्ति था, वो बहुत ही संसारी व्यक्ति था और उसने उसको देखते ही अस्वीकार कर दिया और उसने कहा नहीं, तुम इस लायक नहीं हो, तुम अंदर नहीं आओगे। जब उसने व्यक्ति ने जिद की कि नहीं मुझे आने दो, तो मठाधीश ने उसके ऊपर थूक दिया, लेकिन उस व्यक्ति के ऊपर कोई असर नहीं हुआ। उसने थूक पोंछ कर कहा कि नहीं, मुझे आने दो, मैं ही आ, मठ का साथी बनने के लिए आया हूँ। इस पर जब ज़्यादा जब बहस हो गई तो उसने मठाधीश ने कहा कि ठीक है, तुम आ सकते हो, लेकिन तुम मठ के साथी नहीं बनोगे, तुम नौकर बन के रहोगे इस मठ में। तो पहली बार मठ के इतिहास में ऐसा हुआ कि वहाँ पे आठ साथी और एक नौकर रहे, नौ व्यक्ति उसमें रहे। तो लेखक के हम उसमें तरफ से हम पढ़ेंगे, मैं पढ़ूंगी और मैं मैं बोलूँगी जैसे लेखक ने स्टोरी को लिखा है। तो लेखक कहते हैं कि मैंने जब ये कहानी सुनी तो मैं अपने आप को रोक नहीं पाया, मैं रात भर सो नहीं पाया और मैंने तय किया कि मैं उस पहाड़ पर जाऊंगा। अब उस पहाड़ पर जाने के दो रास्ते थे दोनों तरफ से, लेकिन मैंने ये तय किया कि मैं जो बीच की एक पतली पगडंडी है, चमकदार जो दिख रही थी देखने में सुंदर सफ़ेद, मैं उस पर जाऊंगा। तो जब मैंने लोकल गाइड से वहाँ बात की कि मैं यहाँ जाने की सोच रहा हूँ इस पगडंडी से, तो वो आश्चर्यचकित हो गया। उसने कहा कभी भी ऐसा मत करना, क्योंकि इससे जो भी व्यक्ति गया है पगडंडी से वो कभी भी जीवित वापस नहीं आया है। लेकिन मैंने मन में ठान लिया था। दूसरे दिन सुबह मैंने सात ब्रेड के लोफ एक कपड़े में बांधे और तैयार होके एक लाठी हाथ में लेके पहाड़ चढ़ने के लिए मैंने पढ़ाई चढ़ाई शुरू कर दी। अब जब चढ़ाई शुरू कर दी तब मुझे समझ में आया कि लोग क्यों कहते थे कि कितना कठिन है यहाँ पे। थोड़ी देर में मैं, मैं, मुझे जो है वो पैर छोड़ के दोनों हाथों पैरों का इस्तेमाल करना पड़ पड़ रहा था, क्योंकि वो पूरा पहाड़ जो है वो एक क्रिस्टल जैसे फ्लिंट के नाम के पत्थरों से बना हुआ था और वो पत्थर बहुत बेहद नुकीले थे और बहुत ज़्यादा उनके जो कोने थे, उनके एजेस थे, वो बड़े शार्प थे और हर जगह चुभ रहे थे वो पत्थर।
खैर, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारी और दोपहर होते होते मैं एक ऐसी समतल जगह पहुंच गया जहां बैठ के मैंने सोचा कि चलो भूख लग रही है, कुछ खाया जाए। और मैंने अपनी ब्रेड जैसे ही निकाली तो अचानक कहीं से बकरियों का झुंड और उनका चरवाहा बांसुरी बजाता हुआ आ गया और आके और उसकी बकरियां मेरी ब्रेड के ऊपर कूदने लगी। तो उसने कहा कि मेरी बकरियों को ब्रेड बहुत पसंद है। तो मैंने बड़े दिलदार होते हुए कहा कि मेरे पास है, आओ हम मिल के खाते हैं। तो उसने क्या किया कि मेरी सातों ब्रेड टुकड़े टुकड़े करके अपनी बकरियों को खिला दी। और जब मैं हैरान हो गया और मुझे आश्चर्य भी हो गया, गुस्सा भी आया और मैंने कहा कि तुमने मेरी सारी ब्रेड खिला दी, अब कम से कम मुझे बकरियों का थोड़ा दूध दे दो। तो उसने कहा मेरी बकरियों का दूध मूर्खों के लिए नहीं है। <laughs> तो उसने कहा क्यों, ऐसा क्यों कहा तुमने मूर्ख? तो उसने कहा कि जो व्यक्ति सात जन्मों की यात्रा के लिए सात ब्रेड के टुकड़े लेके चले वो मूर्ख नहीं है तो और क्या है। तो मैंने कहा तो क्या मुझे सात हज़ार टुकड़े लेके चलना चाहिए था? <laughs> तो उसने कहा कि एक भी टुकड़ा नहीं लेना चाहिए था तुम्हें। क्यों? मैंने पूछा। उसने कहा कि वो राह ही क्या जो पथिक की देखभाल ना कर सके। कितनी खूबसूरत बात है फ्रेंड ये कि जब हम कोई रास्ता चुनते हैं तो आप ये पाएंगे कि वो रास्ता ही हमारी देखभाल करता है, रास्ता ही हमें आगे ले जाता है, वही सारे साधन जुटाता है। अगर वो सत्य मार्ग है तो वो रास्ता हमारे लिए सब कुछ करता है, हमें कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है, चिंता करने की ज़रूरत नहीं। इतना बोल के वो व्यक्ति चला गया और मैंने सोचा चलो अब आगे की यात्रा की जाए। और मैं आगे चढ़ता चढ़ा गया। रात होते होते तक मैंने एक चट्टान की गुफा, चट्टान से बनी हुई गुफा देखी। उसमें जाके मैंने सोचा चलो रात यहाँ बिता लेता हूँ। हालांकि उसके ठीक सामने बहुत ही गहरी एक खाई, गड्ढा था। तो मेरे जूते जो है वो तार तार हो चुके थे, कपड़े भी जगह जगह से फट गए थे, हाथों पैरों में खून था, लेकिन बहुत ज़्यादा मुझे थकान हो रही थी और मैं सो गया। और जब मैं सो गया तो मैंने पाया कि थोड़ी देर में कोई मेरी जैकेट खींच रहा है। तो मेरी आँख खुली तो मैंने देखा कि एक बहुत खूबसूरत सी लड़की खड़ी हुई है आ, सामने, लेकिन उसके तन पे एक भी कपड़ा नहीं, नग्न थी वो। और एक बहुत खूबसूरत सी बुढ़िया मेरी जैकेट उतार रही है और धीरे धीरे करके उस बुढ़िया ने मेरे सारे आ, कपड़े उतार दिए। अब मैंने उससे कहा बुढ़िया से कि तुम मेरे कपड़े क्यों उतार रही हो, मेरे पास आ, आ, यही मेरे कप यही है मेरी संपत्ति और कुछ है ही नहीं, ये कपड़े क्यों ले जा रही हो तुम? तो उसने जो बात कही मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। Less possessing less possessed, more possessing more possessed, more possessed less accessed, less possessed more accessed. तो फ्रेंड्स, जो जो भी हम अपने जीवन जीने में जिन साधनों का, जिन बंधनों का ढेर सारी चीज़ें इकट्ठी कर लेते हैं, हम अपने अपने सोचते हैं कि सब हमारे काम आएगा, वो एक्चुअली क्या है? वो सब हमारी राह का रोड़ा है।
तो जितना सामान हमारे पास कम होगा, जितने बंधन कम होंगे, उतना ही ईश्वर तक से हम तक आने वाला रास्ता साफ होगा, ईश्वर हम तक जल्दी पहुंचेंगे। तो हम जो जीवन जीने के संसाधन जो हम इकट्ठे करते हैं, हमें ऐसे इकट्ठे नहीं करना कि उन साधन, वो साधन हम पर हावी हो जाए, उनका हम पर अधिकार हो जाए। हमारा उन पर अधिकार होना चाहिए जब हम चाहें उनसे मुक्त हो सकें। और इतना हमारे अंदर, अपने अंदर अपना भरोसा होना चाहिए कि हम जैसा जीवन चाहेंगे हम जिएंगे। तो फ्रेंड्स, ये भी एक बड़ी प्यारी बात थी। ऐसा करके वो बुढ़िया मेरे सारे कपड़े लेके अपनी, उसने अपनी लड़की को पहना दिए और वो लड़की और वो दोनों बुढ़िया चले गए। और मैं दांत किटकिटाता हुआ बैठा ही था, इतने में एक बुढ़ा बुढ़िया आ गए दोनों, उनके साथ एक कुत्ता था। और आते ही बुढ़े ने कहा कि देखो बुढ़िया, हम कितने खुशकिस्मत हैं कि हमें रात गुजारने के लिए इतनी सुंदर जगह मिल गई, हम यहाँ अपना बेड बनाते हैं, और तुम्हारे पास लाठी नहीं थी तो ये व्यक्ति की लाठी तुम ले लो, ये जो अजनबी यहाँ बैठा हुआ है। और मेरी लाठी उसने उसको बुढ़िया को दे दी। और फिर उसने कहा कि और अब ये अजनबी यहाँ से चला जाएगा। तो जब उसने ऐसा कहा तो मैं हैरान हो गया। मैंने कहा इतनी रात है, इतनी ठंड है, मेरे पास कपड़े नहीं हैं, तो आप मुझे ऐसे क्यों धक्का दे रहे हो, मेरे पास मेरा कुछ जगह नहीं है मेरे पास जाने की। तो उसने कहा बुड्ढे ने कि जिनके पास घर नहीं है वो बहुत किस्मत वाले हैं, क्योंकि ये सारी पृथ्वी ही उनका घर है। तो मैंने मैंने उससे कहा कि ठीक है मैं चला जाऊंगा, लेकिन कम से कम मुझे तुम अपनी लालटेन दे दो तो जिससे मैं कम से कम बाहर देख सकूंगा, मुझे अंधेरे में मैं खाई में ना गिर जाऊं। तो उसने इतनी खूबसूरत बात कही, उसने कहा कि इन्होंने छोटी-छोटी चैंटिंग में लिखा हुआ है ये, love will not be here, light will not be shared, love and see, light and be. इतनी प्यारी बात है। जो प्रेम है और जो प्रकाश है वो हमारे अंदर से प्रस्फुटित होना चाहिए, हमें उसे अपने अंदर से जागृत करना है, बाहर से कहीं से उधार नहीं लेना है हमको फ्रेंड्स। वो क्यों? क्योंकि जब रास्ता अंधेरा होगा, डगर कठिन होगी, तो जो हमारे अंदर का प्रेम और प्रकाश है वही हमें रास्ता दिखाएगा। तो इसीलिए हमको अपने अंदर प्रेम और प्रकाश जागृत करना होगा। तो ऐसी छोटी-छोटी कितने सुंदर इंसाइट्स के साथ ये किताब आगे बढ़ती जाती है। तो उसके बाद फिर मैंने उससे कहा कि ये तो बहुत ऊंचाई पे है, लेकिन ये मैं कहाँ जाऊँगा। तो उसने जो जवाब दिया, उसने कहा कि जो the truly high is ever low, जो जितना ऊंचा होता है वो उतना ही झुका हुआ नहीं इंसान होता है। नीचाइयों से वो नहीं डरता, जो गंभीर होता है वो अंदर से। और जो हम सोचते हैं कि जो बहुत तेज़ है वो वाकई में हम सोचते हैं कि वो तेज़ है, लेकिन उसने अपने आप को थाम लिया है।
वो थमा हुआ इंसान है। और उसके अलावा ये कहते हैं कि जो जो हाईली एलोक्वेंट है वो डम है, जो जो बहुत ज्ञानी है, जो बहुत कुछ बता सकता, बोल सकता, वो शांत रहता, वो अपनी शेखी नहीं बघारता। और ऐसे ही कहते हैं कि जो अपना सब कुछ दे देता है उसको सब कुछ मिल जाता है। उसके बाद मैंने उससे कहा कि अगर मैं मर गया तो यहाँ मैं जाऊँगा तो मैं मर भी सकता हूँ। तो उसने मुझसे क्या कहा, उसने कहा ये माया रूपी खड्डा जो है जिसमें हम सब जीव जंतु हम सब एक हो रहे हैं, ऊपर नीचे अपने आप को समझ नहीं पा रहे हैं, इससे हमें कौन मुक्त कर सकता है? इससे हमें एक ही चीज़ मुक्त कर सकती है और वो है मृत्यु। मृत्यु ही हमारी मुक्तिदाता है। और उन्होंने एक बात बोली है, वो ये थी कि डाई टू लिव और लिव टू डाई। कितनी प्यारी बात है ये कि हमको जो है अपना जीवन कैसे बिताना है, निडर होके जीवन का सामना करना है, मृत्यु का सामना करना है। हमको ऐसा जीवन नहीं बिताना जिसमें हम डरते डरते जीवन बिताते हैं, जो कि हर बार हम जितना डरते हैं थोड़ा सा मृत्यु को प्राप्त होते हैं और उतने बार होते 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 फाइनली हम मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। तो हमें निडर होके जीवन का सामना करना है, मृत्यु का सामना करना, यही असली जीवन है फ्रेंड्स। तो ऐसा करके उन्होंने मुझे बाहर धकेल दिया, जाने के लिए मजबूर कर दिया और मैं बोल के और मैं चला बाहर। और जब मैंने एक स्टेप लिया और दूसरा स्टेप लिया, लेखक कहते हैं, और तीसरे स्टेप में मैं उस खाई में गिर गया। और जब मैं गिर रहा था तो मेरे कानों में जो शब्द गूंज रहे थे वो शब्द थे डाई टू लिव और लिव टू डाई, बस यही यही गूंज रहे थे। तो उसके बाद लेखक कहते कि जब मुझे होश आया तो मैंने ये पाया कि एक बड़ा भारी भरकम सा अजनबी मेरे मुंह में पानी डाल रहा है थोड़ा सा, और उसने मुझसे बोला कि ए खुश खुश नुमा अजनबी, तुम उठो, तुम अपनी मंजिल पा चुके हो। तो मैंने उससे पूछा कि मैं कहाँ हूँ, तो उन्होंने बताया कि तुम ऑल्टर पीक पे हो, जहाँ जो तुम्हारी मंजिल थी, जहाँ तुम जाना चाहते थे। तो मैंने मुझे मुझे बड़ी हैरानी हुई, मैंने कहा यहाँ मुझे कौन लाया, मैं तो गड्ढे में गिर गया था, खाई में। तो वो व्यक्ति बोलता है कि वही लाया तुमको जिसने तुमको प्रेरित किया इस रास्ते से इस चोटी पर आने के लिए, जो तुम्हें इस चोटी तक लेके आया, वही तुम्हें खड्डे से निकाल के लाया। तो मैंने उससे पूछा तो वो कौन है, तो उसने बोला वो वही है जिसने मुझे गूंगा कर दिया, मेरी मेरी ज़बान ले ली, और जिसने मुझे इस इस जगह, इस रास्ते, इस जो मठ में, इस ऑल्टर पीक में डेढ़ सौ साल से बांध कर रखा हुआ है।
तो मैंने कहा अच्छा तो क्या तुम बंधे हुए साधु हो जिसके बारे में नीचे बड़ी प्रचलन है, सब लोग कहते हैं कि एक साधु है जो किसी, जो गूंगा है, जो किसी से बात नहीं करता, जो कि मठ से बंधा हुआ है, कहीं जा आ नहीं सकता वो। तो उसने बोला कि हाँ मैं वही हूँ। तो मैंने कहा लेकिन तुम तो बोल सकते हो। तो उसने कहा तुम्हें देख के मेरी ज़बान खुल गई है और मैं वैसे किसी का साथ नहीं करता मनुष्यों का, मैं क्योंकि मुझे शाप मिला हुआ है, लेकिन मैं तुम्हारा शाप, तुम्हारा साथ करूँगा क्योंकि तुम मुझे शाप से मुक्त करने आए हो। तो उसने आ, मैंने उससे पूछा कि तुम, तुम्हारा जीवन कैसा था? तो उसने फिर मुझे अपने बारे में सब बताया। उसने वही बात बोली कि जैसे तुम मृत्यु को प्राप्त होके जीवन तुम्हारा जीवन मिल गया तुमको, और मैं हर पल जी रहा हूँ मरने के लिए। I am living to die, you have died to live. तो मर के जीवित हो गए, लेकिन मैं जी रहा हूँ मरने के लिए हर पल। ये उस बात उसने बोली। फिर उसने बताया कि डेढ़ सौ साल पहले मुझे ये कहा गया था कि एक व्यक्ति जिसके तन पे ये कपड़ा नहीं होगा, जो भूखा होगा, जिसके पास एक लाठी भी नहीं होगी, जो इस रास्ते से आएगा ऊपर, वो मेरा संदेशवाहक होगा और उस संदेशवाहक को मुझे एक अमानत सौंपनी है और उसके बाद मेरा पहले श्राप से मैं मुक्त हो जाऊंगा, ऐसा उसने बताया। तो उसने बोला कि कौन सी बुक देनी है? तो उसने बताया कि वो किताब जो तुम्हें पब्लिश करानी है। तो मैंने पूछा कि कौन सी किताब? तो उस व्यक्ति ने बोला उस किताब का नाम है द बुक ऑफ मिर्दाद, किताब मिर्दाद। तो मैंने पूछा ये मिर्दाद कौन है? तो उसने कहा कि अरे तुमने मिर्दाद का नाम नहीं सुना? मैं मैं तो सोचता था कि धरती पर सभी लोग मिर्दाद के बारे में जानते होंगे अब तक डेढ़ सौ साल में। मिर्दाद एक बहुत पवित्र व्यक्ति था, जिस इस धरती पर वो चला तो ये धरती पवित्र हो गई, इस वायु में उसने श्वास ली, ये वायु पवित्र हो गई, ये आकाश जिसके नीचे वो था ये आकाश पवित्र हो गया, वो इतना पवित्र व्यक्ति था। तो इसने कहा कि तुम मुझे थोड़ा सा और बताओ उस मिर्दाद के बारे में। तो उस व्यक्ति ने बताया कि मैं ही मठाधीश था जब मिर्दाद आया और मुझे बड़ी नफ़रत हुई उससे जब वो आया, और उसके बाद मैंने मठ में उसको आने नहीं दिया, फिर नौकर बन के आने दिया, और सात साल तक सेवा करने के बाद उसने अपना सात साल तक चुप रहा, उसने अपनी चुप्पी तोड़ी, और जब उसने अपनी चुप्पी तोड़ी तो सारे लोग, सारे मठ के जितने भी साथी थे, साधक थे, सब उसके कायल हो गए, सब ने उसको अपना गुरु बना लिया और मठ में सब कुछ बदल गया। उसने कहा कि मैं अकेला रह गया, मैंने मिर्दाद जैसे व्यक्ति से लड़ाई ली जो कि अपने आप में एक सेना की तरह था, और मैं अपने कठोर हृदय और अपनी संसारी मानसिकता के साथ अकेला पड़ गया।
और वो बहुत दुखी हो गया। उसने कहा मैं मैं उस समय नहीं समझ पाया कि मैं क्या गलत कर रहा हूँ। और तो मैंने उससे कहा कि तुम मुझे कुछ और अपने बारे में बताओ। तो उसने बताया कि जब ये मिरदाद ने अपना मुंह खोला और सारे लोग उसके उसकी शिक्षाओं को ग्रहण करने लगे, तो नरोंदा नाम के एक जो सबसे छोटा साधक था उसने सारी शिक्षाओं को लिख लिया और लिख के ये किताब बनाई है, किताब मिरदाद, जिसको कि मिरदाद ने मुझे दिया। दो साल बाद, दो साल तक ये शिक्षाएं चलती रहीं और दो साल बाद मिरदाद ने अपने साथियों से कहा कि साथियों अब हमारे जाने का समय आ गया है, लेकिन शमदान जो कि मठ का जो प्रमुख था जिससे मैं बात कर रहा था, शमदान तुम्हारा जाने का समय अभी तक नहीं आया है, तुम इसी मठ में रहोगे, तुम गूंगे हो जाओगे और तुम मनुष्यों को आ, का साथ नहीं कर सकते, तुम्हें अकेले रहना पड़ेगा तब तक जब तक कि तुम ये किताब उस व्यक्ति को ना दो जिसे मैं भेजूँगा। तो शमदान ने कहा कि ऐसा बोल के मिरदाद ने अपने साथियों को गले लगाया। उस दिन बहुत धुंध थी पहाड़ के चारों तरफ, बहुत कोहरा था, बहुत बादल थे और वो सब पहाड़ पर चलते हुए, कोहरे पर चलते हुए ऐसा लगा जैसे कि एक सुनहरी लाइट की टनल जो होती है उसमें एंटर कर गए और सब के सब चले गए। और मैं यहाँ इस किताब को जो कि मिरदाद ने प्रार्थना जो वेदी थी ऑल्टर पीक पर, उसमें लॉक करके रखी थी, जिसकी चाबी सिर्फ मेरे पास थी, मुझे मेरे पास छोड़ के और वो लोग चले गए। और मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था कि कब तुम आओ और मैं तुम्हें ये किताब दूं जिससे मैं इस शाप से मुक्त हो सकूं। तो ऐसा कह के शमदान जो है वो कह किताब लेने के लिए चला गया। और जब वो किताब लेके आया तो उसने कहा कि देखो ये किताब जो है तुम्हारे पास तो कपड़े नहीं हैं, तो मैं अपने कपड़े उतार देता हूँ यहाँ पे, तुम ये कपड़े पहन लेना, और क्योंकि तुम ऐसी हालत में नीचे नहीं जा सकते और मेरा तो अब जाने का समय आ चुका है। तो फिर मैंने उससे पूछा कि लेकिन हुआ क्या था यहाँ पे? तो उसने बताया कि जब मिरदाद जो है वो वो यहाँ का मास्टर बन गया, मतलब उसकी शिक्षाएं सब लोग ग्रहण करने लगे, तो धीरे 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 उसने जो है जो मठ की सारी ज़मीनें, सारी संपत्ति जो कि मैंने बहुत सारी इकट्ठी कर ली थी इतने सालों में, मठ के पास बहुत ज़्यादा पैसा था, वो ज़रूरतमंदों में बांट दी। और मठ के साथियों को वो उपहार और बहुत सा सामान लेके पास के गांव में भेजा करता था, जहाँ जाके हम लोग वो सारे लोग उन व्यक्तियों को जिनको आवश्यकता थी उनको वो सामान देते थे, रुपये, पैसे, कपड़े, जो भी चीज़ें थी, ज़मीनें देते थे। और इस तरह से बोले सब दो साल के अंदर सब समाप्त हो गया। और जो आखिरी दिन, आखिरी कुछ कुछ बचे हुए थे, मठ की जो जायदाद बची थी, वो आखिरी दिन डे ऑफ वाइन एक ये लोग उत्सव मनाते थे मठ में, उस दिन मिरदाद ने सब कुछ बांट दिया और सब ख़त्म करके वो लोग चले गए और मैं यहाँ रह गया।
मैं तुम्हारा इंतज़ार करता हुआ यहाँ रह गया। ऐसा कह के व्यक्ति फिर से रोने लगा। तो मैंने उससे कहा ठीक है, तुम मुझे क्या देना चाहते हो? वो उसने मुझे किताब दी और उसने कहा कि ठीक है, तुम, मैं अंदर जाता हूँ, कपड़े उतार देता हूँ, तुम वो पहन लेना। मैं अंदर गया, मैंने वो कपड़े पहने, वो पहन के मैं बाहर आया और मैंने कोशिश की कि मैं देखूँ कि शमदान कहाँ, मुझे कहीं दिखाई नहीं दिया। और अचानक मैंने देखा कि जो गुफा थी जहाँ पे ये सब बात हो रही थी, गुफा के मुख पे शमदान एक पत्थर की मूर्ति बना हुआ बैठा है और वो मूर्ति जो है उसकी आंखें शून्य की ओर ताक रही हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ये स्टोरी ख़त्म होती है और उसके बाद जो लंबी, उसके बाद जो है ये शिक्षाएं शुरू होती हैं किताब की, बुक ऑफ मिरदाद की। तो अब हम शिक्षाएं सुनेंगे। तो फ्रेंड्स, सात साल तक मिरदाद ने चुपचाप सेवक बनकर सेवा की और उसके बाद फिर उसने अपनी शिक्षाएं देनी शुरू की। कैसे कि एक बार सारे मठ के साथी बैठ के भोजन कर रहे थे और मीरदाद सेवक के रूप में उनकी सेवा कर रहा था। अब मठ का एक नियम था कि वहाँ पर मैं शब्द का प्रयोग मना था, लेकिन बार बार शमदान जो मठाधीश है वो मैं बोल रहा था, जिसको लेके बाकी साथियों ने ऑब्जेक्ट किया। और चूँकि शमदान मिरदाद के ऊपर हमेशा उसको नीचा दिखाता था, उसने कहा कि अरे हमारे पास इतना ज्ञानी मौजूद है मिरदाद, तो मिरदाद तुम इस बारे में क्या कहते हो? तब मीरदाद ने सात साल बाद अपनी चुप्पी तोड़ी और उसने कहा कि वैसे तो शमदान ने मुझे नीचे दिखाने के लिए बात कही है, लेकिन ये दिन, ये समय मैंने चुना था जब मैं अपने आवरण हटाऊंगा और मैं अपने ताले तोड़ूंगा जो मैंने लगा के रखे हैं, और मैं आपके साथ वो ज्ञान जो है वो शेयर करूंगा, वो बातें शेयर करूंगा जो मुझे कहनी है। तो पहली बात मीरदाद ने कही, उसने कहा मनुष्य जो है वो आवरणों में घिरा हुआ, परतों में घिरा हुआ है, वो समझ नहीं पा रहा, और वो जितने भी शब्द बोलता है वो उसको और भी ज़्यादा ताले में लगाते, बंद करते, सील करते चले जा रहे हैं। तो मेरा ये सोचना है फ्रेंड्स की जो हम जो जितने भी व्यर्थ की बातें करते हैं ये हमें और ज़्यादा बंधनों में बांधती चली जा रही हैं। तो उससे क्या हो रहा है कि हमें और ज़्यादा प्रयत्न करना पड़ रहा है उन बंधनों में से बाहर निकलने के लिए। तो यही मीरदाद का कहना है कि आ, हम जितना ज़्यादा परतों में लिपटते चले जाते हैं उतना ही कठिन होता जाता है उनमें से निकलना। तो मीरदाद कहते हैं कि सच्चाई क्या है? सच्चाई वो है जो कि ना ही इन आँखों से देखी जा सकती है और ना ही इन शब्दों के द्वारा बयां की जा सकती है। उसको जानने के लिए हमें अपने अंदर जाना होगा, हमें अंदर जाके उसे महसूस करना पड़ेगा, तब हम देख पाएंगे और तब हम वो क्या कह रही है वो समझ पाएंगे। मनुष्य का जीवन जो है वो एक बहुत पहेली है और वो कठिन भूल भुलैया की तरह है वो। और क्यों है वो कठिन भूल भुलैया की तरह? हर समय जो है वो परेशानी में ही रहता है, घूमता रहता है।
उसका कारण ये है क्योंकि हमने जो है चीज़ों को वैसे देख रहे हैं हम जैसे हम देखना चाहते हैं, हम सच्चाई नहीं देख रहे। तो मीरदाद कहता है कि जो जैसा है उसको वैसा ही रहने दो, तुम सिर्फ अपने अंदर जाके ढूंढो। तो मीरदाद कहते हैं कि इन परतों को हटाने के लिए और इन तालों को तोड़ने के लिए जो हम हर शब्द के साथ अपने अंदर अपने ऊपर लगाते चले जा रहे हैं, हमें ये जानना पड़ेगा। क्या जानना पड़ेगा? एक क्रिएटिव वर्ड जिसको मीरदाद बोलता है। और वो क्रिएटिव वर्ड क्या है? क्रिएटिव वर्ड है I am या मैं हूँ। तो I am क्या है? मीरदाद कहता है कि ये जो है I am word, ये सभी चीज़ों का वो सोर्स है, यानी कि जनक है और केंद्र भी है। इस शब्द में I am या मैं हूँ, इसमें सारे शब्दों की आत्मा है, ऐसा मीरदाद कहते हैं। अब मीरदाद कहते हैं कोई चीज़ जो जो चैतन्य हमारा, वो कोई चीज़ जो कि आप न देख सुनते सकते हैं जिसको, और ना ही उसको आ, समझ सकते हैं, सुन सकते हैं, जो कि अदृश्य है, वो प्रकट हो रही है। वो कैसे प्रकट हो रही है? हमारे द्वारा। हम उसको प्रकट कर रहे हैं, उस शुद्ध चैतन्य को हम प्रकट कर रहे हैं, हमारे द्वारा वो बोल रही है, सुन रही है, देख रही है। तो ये कहते हैं कि लेकिन हम उस शुद्ध चैतन्य को नहीं समझ पा रहे हैं जो हमारे द्वारा प्रकट हो रहा है। तो अब इसको कैसे आगे जानना है, इसके लिए मीरदाद बताते हैं कि जो हमारी मैं है, वो हमारी मैं दो तरह की है। एक मैं जो है शुद्ध चैतन्य, जो हमारा वास्तविक स्वरूप है, और दूसरा जब उसमें एक अहंकार आ जाता है, हम उस शुद्ध से चैतन्य से अलग होकर अपने आप को दूसरे रूप में देखने लगते हैं, अहंकार युक्त जो हो जाता है वो मैं है। तो अगर मीरदाद का कहना है कि जब आप बोलते हैं I am और आपके अंदर एक विचारों का तूफान आ जाता है और वो विचार जो है सारे के सारे मैं मैं मेरा, ये कष्ट देने वाले विचार हैं, वो आपको ऐसा लग रहा है कि खरोंचें लग रही हैं उनसे <laughs> वो आपको चुभ रहे हैं, वो विचार आपको हिला रहे हैं अंदर से वो विचार, तो आप समझ लीजिए कि आप जो है उस अहंकार युक्त मैं में स्थित हैं। फिर मीरदाद कहता है कि जब आपका हृदय जो है वो एक भावनाओं के गहरे कुएं की तरह है, तो जब आप बोलते हैं मैं, मैं, मेरा, मैं हूँ, और आपके हृदय में बहुत तीव्रता से ऐसी भावनाएं आती हैं जो कि ऐसा लगता है जैसे कांटे लगे हुए हैं आपके हृदय में, कांटे चुभ रहे हैं <laughs> वो भावनाएं आपको कष्ट देती हैं, तो आप समझ लीजिए कि आपकी मैं जो है वो कहाँ पे स्थित है, अहंकार में स्थित है। तो ऐसा क्यों होता है? तो इसका कारण ये है कि जो चीज़ विभक्त नहीं हो सकती, विभाजित नहीं हो सकती, जो चैतन्य, जो हम हैं, हम इस सब का, इस सारी सृष्टि का हम एक हिस्सा है, हम सब एक हैं, लेकिन आप उसको विभाजित करने की कोशिश कर रहे हैं, मेरा, तेरा, इसका, उसका। तो जब आपने उसको विभाजित करने की कोशिश की तो ये सारे कष्ट शुरू हो जाते हैं जीवन में, ये सारे युद्ध शुरू हो जाते हैं जीवन में। तो आप हमेशा युद्ध में हैं अपने साथ और दूसरों के साथ, एक लगातार युद्ध चल रहा है आपका। तो मेरा तो कहना कि जैसी आपकी कॉन्शियसनेस है वैसा ही आपका संसार है बाहर का। तो अगर आपका जो मैं है, आपका आय है, वो स्थिर है, आपके संसार में बहुत स्थिरता है, बहुत स्टेबिलिटी है। अगर वो एकदम स्वच्छ है, क्लियर है आपके मन में, मैं मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, तो आपके संसार में बहुत क्लैरिटी है, बहुत सफाई से साफ आपको सब कुछ दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर आपके संसार में विभक्ति है, विभाजित है, तो आपके संसार में बहुत ज़्यादा पहेलियाँ हैं, बहुत कष्ट हैं। तो मीरदाद कहते हैं कि अगर आप उस मैं के साथ एक हैं जो आपका शुद्ध चैतन्य है, आप उसके साथ एक हैं, तो आप इस धरती और उसके रहवासियों के साथ बहुत ही शांतिपूर्ण जीवन बिताते हैं, ऐसा उनका कहना है। लेकिन मनुष्य ने क्या किया है, मनुष्य ने अपने चारों ओर फेंसेस बना ली हैं, बाड़ जिसको हम बोलते हैं, बैरियर्स लगा लिए हैं। ये मेरा, ये उसका, ये उसका, ये तेरा, इसने ऐसा, उसने वैसा करके सारे हमने बैरियर्स लगाए हुए हैं। और हमने क्या किया है, चारों ओर अपने खाइयाँ, गहरी गहरी खाइयाँ खोदी हुई हैं हमारे और दूसरों के बीच में। और ये हमको बहुत ज़्यादा कष्ट दे रहा, हमारे जीवन को कष्टमय बनाए हुए हैं। तो मीरदाद कहते हैं कि आपको, आप जो है वो आप क्रिएटर हो, तो अगर आप इन फेंसेस को बना सकते हो तो इनको मिटा भी सकते हो, इन खाइयों को आप भर भी सकते हो। और इनको भरने के लिए आपको क्या चाहिए? आपको चाहिए अंतर्ज्ञान, आपको चाहिए दिव्य ज्ञान। और दिव्य ज्ञान जब वो आएगा आपके जीवन में, अंतर्ज्ञान, तो आपके जीवन में परफेक्ट बैलेंस आ जाएगा। और वो परफेक्ट बैलेंस क्या है उसको मीरदाद आगे डिस्क्राइब करते हैं। तो अब हम जानेंगे संतुलन, संतुलन के बारे में। मीरदाद कहते हैं कि हम सबकी एक एक मैं है यहाँ पे, और लेकिन वो सारी की सारी मैं कहाँ स्थित है? वो एक मैं जो है हमारे सृष्टिकर्ता की मैं, उसमें सारी मैं हमारी स्थित है। तो अब क्या होता है कि जब सृष्टिकर्ता ने ये सृष्टि बनाई तो उसने क्या बोला, उसे ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ा। उसने कहा I am, मैं हूँ, और ये सारी सृष्टि जो है वो प्रकट हो गई। इसमें स्वरूप बनते हैं, फिर वापस चले जाते हैं अपने मूल स्रोत में, फिर बनते हैं और वापस चले जाते हैं। लेकिन इसका कहना है दिव्य मीरदाद का कि ये जो I am है, ये सृष्टि है, ये खाली खोखला वर्ड नहीं है, इसके अंदर एक इंटेलिजेंस है, और वो इंटेलिजेंस ही सारी सृष्टि को चला रही, जीवंत कर रही है, जो रूह फूकना जिसको बोलते हैं, विविफाई कर रही है। तो वो इंटेलिजेंस और ये जो कॉन्शियसनेस है और जो सृष्टिकर्ता का रूप है, इसको इसको कहते हैं होली ट्रिनिटी। तो ये तीन चीज़ें हैं। पहला शुद्ध चैतन्य, दूसरा जो I am जो क्रिएटर है, क्रिएटिव फोर्स है वो, और तीसरा इंटेलिजेंस। इंटेलिजेंस जो हर पल प्राणियों के अंदर सांस ले रही है और हमें चला रही है, सृष्टि को चलाने वाला जो रूप है हमारे क्रिएटर का, ये होली ट्रिनिटी है। इन तीनों से मिलके बनता है क्या? ईश्वर का रूप। तो मिर्दाद का कहना है कि ये तीनों जो है इनको हम कहते हैं परफेक्ट बैलेंस। तीनों तीनों अपने परफेक्ट बैलेंस में है ईश्वर में। लेकिन मनुष्य जो है वो क्या है? वो ईश्वर की संतान है, फिर भी उसके अंदर वो परफेक्ट बैलेंस नहीं है। क्यों नहीं है उसके अंदर वो परफेक्ट बैलेंस? हम हम सब मनुष्यों के अंदर ईश्वर ने अपना शुद्ध चैतन्य दिया है, अपना क्रिएटिव रूप दिया है, जिससे हम अपना संसार बनाते रहते हैं, जिस तरह का संसार हम चाहते हैं हम बनाते हैं। और साथ ही हमारे अंदर इंटेलिजेंस है, दिव्य ज्ञान भी है। फिर भी हम जो है हमारे अंदर संतुलन नहीं आ पाया हमारे जीवन में। हमारा जीवन कष्टमय है। हम मिर्दाद का कहना है कि हम हर वक्त मदद के लिए पुकार रहे हैं, हम लहूलुहान हैं, लेकिन हम समझ नहीं पा रहे हैं कि संतुलन कैसे आए। तो वो क्यों नहीं है संतुलन, उसका कारण मिर्दाद बड़ी खूबसूरती से बताते हैं। वो बताते हैं कि जैसे एक माँ अपने बच्चे को, जो नवजात शिशु होता है, उसको कपड़ों में लपेट देती है, बच्चा सुरक्षित महसूस करता है। माँ को तो पता है कि ये बच्चा और ये कपड़ा है, लेकिन बच्चे को नहीं मालूम है कि ये मैं हूँ और ये कपड़ा। उस उन कपड़ों को वो अपना रूप मानता है, अपने अपने स्वरूप में ही गिनता है और उसमें वो सुरक्षित महसूस करता है। वैसे ही मिर्दाद कहते हैं कि हम इन कपड़ों में, परतों में, आवरणों में लिपटे हुए लोग हैं। और ये आवरण क्या क्या है फ्रेंड्स, बहुत इंटरेस्टिंग है। माइकल Mikhail Naimy ने इसको बड़े ही खूबसूरती से डिस्क्राइब किया मिर्दाद के द्वारा। तो ये जो कपड़े हैं ये क्या है? जो समय और काल, ये भी कपड़े हैं, ये हमारे टाइम एंड स्पेस। टाइम हमारी एक परत है, स्पेस हमारी एक परत है। फिर मिर्दाद कहते हैं कि जो ये हमारे पांच सेंसेस हैं, पांच ज्ञानेंद्रियां, ये भी एक परत है और इनसे दिखने वाली सारी चीज़ें जो हैं वो सब आवरण हैं जो हमारे ऊपर लिपटे हुए हैं। और मनुष्य उन आवरणों में और उन अपने अपने में फ़र्क नहीं कर पा रहा है, उन आवरणों को अपना ही रूप मान रहा है और इसलिए उसके जीवन में संतुलन नहीं आ पाया। तो ये मनुष्य की जो है ये भाग्य बन गया, डेस्टिनी बन गया है कि वो इस तरह से अपना जीवन जो है आ, सहायता के लिए चिल्लाता हुआ, पुकारता हुआ निकाल देता है और वो समझ नहीं पाता कि मैं कौन हूँ और मेरा क्या रूप है और ये जो परतें हैं ये कौन है और ये कहाँ है।
तो मिर्दाद कहता है कि साथियों, अपने मठ के साथियों से कहता है कि जो मैं शब्द है इसका प्रयोग बहुत ही सावधानी से, बहुत वाइजली करना है। क्यों? क्योंकि ये देखना है कि ये जो मैं है ये कहाँ से आ रहा है, क्या ये हमारे चैतन्य से आ रहा है या फिर जो हमारे ऊपर परतें हैं लगे हुए आवरण है, जो हमारा ईगो सेल्फ है, वहाँ से ये मैं आ रहा है। तो फ्रेंड्स, आज हमने जाना अपने जो होली ट्रिनिटी, जो हमारे तीन स्वरूप हैं जिनसे मिलके ईश्वर बना और जो हमारे अंदर भी है वो जाना हमने। और हमने ये भी जाना कि हमारा संतुलन क्यों नहीं बन पा रहा मनुष्य मात्र का, और हमने ये भी जाना कि मैं का महत्व क्या है। तो आज इतना ही, और बाकी चर्चा हम अगली बार करेंगे। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।